खरगौन के सेहरी सीमा में लगी करीब आश्यत रजन कालनियों के सून्य मकानों में चोरी की वारदात को अंजाम देने वाले आरोपिये को गिरफतार करने में पुलीस को सफलता हत लगी है मैंगाव पुलीस ने कारोपि से साथ लाक रुपए मुल्य के चोरी की आभुशन और नकदी बरामत की है मामले में एक चोर और चोरी के आभुशन खरीदने वाला सुनार फिलहाल पुलीस गिरफते से दूर है रविवार को एसपी धर्मविर्सी हने मामले का खुलासा करते हुए बताए कि मैंगाव पुलीस ने सुकपुरी की रपट से नकब जनी की फिराक में खड़े अमजद को 22 अक्टूबर को पकड़ा पुश्ताच में इसने करीब 9 कॉलोनियों में अपने साथी मोला दोनों निवासी खेरवा जाकिर के साथ मिलकर चोरिया करना कबूला इन्होंने चोरी का कुछ माल धरमपुरी निवासी लाला को बेचा है लाला और मोला की तलाश की जा रही है जबकि अमजद से 110 ग्राम सोने एक किलो चांदी के आभुचणों के साथ 20,000 रुपे नगत बरामत किये है खरगौन से जयनत गुपता की रिपोर्ट इन गटनाओं को काफी गंबिटा से लेते हुए एडिसलेश्पी, सिटी, खरगोन, सी, मनीश खत्री साहब और स्डियोपी राकिर महिन सुबला जी के नेत्रत में एक विसिस्टीम लगाई गई थी जिसमें थानाप्रवारी मैंगाम और चौकी प्रवारी जयतापूर के साथ हमारी साइवर टीम में लगी हुई थी इसमें अभी दो आरोपियों पकड़ा गया है यह इंटर जिस्टिक गैंग के सदस्टे हैं विसिकली मनावर के रहने वाले हैं एक आरोपी अमजद है और एक व्यक्ति इनके जो गैंग का मेंबर है वो सुनार है जो चोरी कही संपर्तियों खरीता है सुनार को इसमें आरोपी बनाया है यह पूरी रिकवरी नौ चोरी घटनाओं की है जिसमें करीव सात लाख रुपे का मसूर का वरामत किया गया है इसमें नौ केस वर्काउट हुए हैं जिसमें 110 ग्राम सोना कैस और चांदी वरामत हुई है यह जो आरोपी अरेस्ट हुए हैं यह विसिकली इंटर डिस्टिक मूव्मेंट करते हैं और रैकी करके ऐसे मकान जो दिन के समय ताला लगा हुआ रहता है सुने मकाम रहते हैं उनको टार्गेट करते हैं क्यूरी का मसूर्गा ले जाके मनावट छेत्र में ही सुनारों को विक्रे करते हैं तो एक बड़ी रिकवरी है और दिन के समय जितनी घटनाएं हुई है लगों सभी घटनाएं से बरकाउट हो गई है इस घटना का एक आरोपी भी फरार है उसके ग्रफतार होने पर पूरी इस्टेंड गैंग को पकड़ने में तीम को वड़ी कामजा भी मिलिए इसमें तीम के सभी सदस्याओं को प्रुश्कित किया जाएगा हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिलकुल भीना पुलें